प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को वान नेशन वान कार्ड लॉंच किया, नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड एंड सी एम सी, देश में इस तरह का पहला कार्ड है, इस एक कार्ड को मेट्रो, बस, नगरिय रिल्वे से यात्रा के साथ ही टोल, पार्किंग और खर कार्ड नाम दिया गया है, सभी नए मेट्रो नेट्वेक में लगेगा यह सिस्टम, स्मार्ट कार्ड की तरह होगा यह कार्ड, यह कार्ड एक स्मार्ट कार्ड जैसे की डेविट क्रेडिट कार्ड की तरह होगा, दिल्ली में मेट्रो में ऐसा ही कार्ड चलता है, जिसे आप प्रिचर्ज कराते हैं और मेट्रों में साफर कर सकते हैं करिवहन निगम की कुछ बासों में भी चलने लगा है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को अहमदबाद में वान नेशन वन काब की भी शुरुवात की डेबिट और क्रेट कार्ड में भी मिलेगी यह 25 बांकों में अपलब्ध होने के साथ ही यह काड पेटी एंपेमेंट बैंक द्वारा भी जारी किया जाएगा जाएगा किट के लिए नहीं लगना होगा लाइन में सभी नए मेट्रों नेट्वर्क में इस सिस्टम लगाया जा रहा है वहीं पुराने सभी नेट्वर्क में इसे बदल दिया जाएगा इस तरह का काड अभी सिंगापोर और लंदन जैसे शहरों में उप्योग होता है इस काड के आने से आपको टिकट की लाइन में नहीं लगना होगा आप सीधे मेट्रो या अन्य ट्रांस्पिट वाहन में इंट्री ले सकेंगे कई बार हमारे पास मेट्रो बास या ट्रेन या टॉल और पारकिंग शुल्क देनी के लिए नकदमे भुक्तान करने के लिए खुले रुपए नहीं होती इस मुद्दे से निपटने के लिए एक स्वचालित के राया संग्रह प्रणाली लाई गई गई कहीं उन्होंने इस बात की भी जान एक राश्ट्रेक कार्ड का हमारा सपना साकार हो गया लोग इस कॉमन मोबिलिटी कार्ड से पैसे भी निकाल सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेर, कमेंट और हाँ, सब्सक्राइब करना न भूले